इंफोमेशन वॉल पर फिलाल डीटेल आपके सामने आज और कल होने वाली बैठकों को लेकर जहां देखें किस तरीके से संयुक्त विपक्ष की बैठक हो रहे हैं बैठक हो रहे हैं बैठक होने वाली है वहीं एंडिय के 29 दल एकशात यहांपर सामने आने वाले हैं और महतवफून ये है किस तरीके से ये समझ लिजिए कि संयुक्त विपक्ष की 11 राजियों में सरकार है जबकि 16 राजियों में एंडिया की सरकार है ऐसे में ये बैठक को लेकर बड़ी खबर है कि किस तरीके से 24 क कि इस पावर टेस्ट में किसका क्या महतवपून रोल लेरेने वाला है क्योंकि देखिए लोकसभास सांसद यहां पर 141 इस बैठक का हिस्सा बने वो हैं जब कि कल होने वाली बैठक में 333 लोकसभास सांसद यहां पर मौजूद बताए जा रहा है जब कि एठानवे राज्य स सांसद और 111 एंडिये के सांसद यह डीटेल आपके सामने इसलिए क्योंकि एक बड़ा सवाल उठाया जहां 2024 का यह पावर टेस्ट कहा जा रहा है हाला कि विपक्ष की बैठक पर बीज़पी नेता मुक्तार अरबास नकवी की तरफ से क्या कहा गया है वो भी आपको सुना उनकी तरफ से यह बयान सामने आया कि विपक्ष के सपने एक और मुंगेरी अनेक 26 के चूले को खिचडी खांदान बताया जा रहा है किचडी खांदान के खुर्चन से अधे कि यह कुछ भी नहीं है कॉंग्रेस अपने सहयोगियों को धोखा देती आई है जुनावी चूले की ख्यास ख्याली खिचडी खांदानी खुर्चन साबित होगी क्योंकि इसमें जो है वो जो लोग हैं उनके सपने जो हैं वो एक हैं लेकिन मुंगेरी अनेक हैं इसमें ख्वाइशें एक हैं और खांदान अनेक हैं तो ऐसी सिती एक है ने शेर की हजारें ख्वाइशें ऐसी कि हर ख्वाइश पर दम निकले बहुत निकले मेरे अर्मान लेकिन फिर भी कम निकले तो सब की ख्वाईश है तो एक है कि किस तरह से सत्ता कि सिंगासन पर पहुंचो कैसे जो है वो गटवंदन की गट्री को आईजेक कर लो अंग्रिस का तो इतिहास है कि ऐसा कोई सगा नहीं जिसको उसने ठगा नहीं बांगलूरू से हमारे सायोगी कुमार विकरांत इस वक्त हमें जॉइन कर चुके हैं और दिल्ली से समयाता आमोध राए एंडिया की बैठा के बारे में उनसे करेंगे बात लेकिन सबसे पहले कुमार विकरांत आपके पास आना चाहूंगी बैठा की एजेंडे की यही रहे या कोई और हो इसके लिए कॉंग्रेस ने बाकी सायोगी दलों पर छोड़ दिया है कि वो क्या चाहते हैं यूपिय का अध्यक्ष चुकि कॉंग्रेस सबसे बड़ी पार्टी है उसी से होना चाहिए अब वो सोनिया गांधी को रखना चाहते हैं सायोगी दल या म लिकारजुन खरगे को या रहूल गांधी को ये भी सायोगी दलों पर छोड़ दिया है अब ही मुझे पता है आप इंफ्रमेशन और देंगे लेकिन सोनिया गांधी की मौझूद की इसके मैंने का क्या ये यूपिय की रिवाइवल की कोश़श है ये सायोगी दल तैकर ले कॉंग्रेस वो माल लेगी लेकिन यूपिय अध्यक्ष कॉंग्रेस का ही हो तोकि सबसे बड़ी पार्टी वो है सायोजक के तौर पर नितिश कुमार का नाम है जिस पर सभी लोग सहमती देंगे तो वहाँ पर बात बनेगी इसके अलावा दो-तीन सबकमेटियां बननी है जिसमें कि किन मुद्धों पर आंदोलन करना है किन मुद्धों पर सरकार को घेरना है और सावरकर जैसे किन मुद्धों को नहीं चूना है इसके बाद जो कल की बैटक हो जाएगी उसके बाद सीटों के बटवारे को ले करके राज जिवार चर्चा की शुरुआत होगी उसके लिए एक सबकमेटी बनाई जाए जो कि बार बार 26 दलों के सभी नेताओं को एक साथ बुलाना बैठाना थोड़ा मुश्किल है इसलिए स सबकमेटिया भी बनेंगी और साथी साथ ये भी तैह हो जाएगा तिकिन मुद्दों पर मोधी सरकार को घेरना है सीटों के बटवारे की बात और गड़बंदन का स्वरूप क्या होगा नाम क्या होगा उसका सयोजग कौन होगा ये सारी चीज़े कल तैह होगी आज शाम को तीन से चार बहे तक चलेगी और उसके बाद सभी नेता प्रेस कॉंफरेंस करेंगे दो वाते याद रखिएगा पिछली बार प्रेस कॉंफरेंस से पहले केजरी बाल चले गए थे और पिछली बार शरत पवार के साथ जो प्रफुल पटेल आये थे वो अब एंडिये के प बिल्कुल बिल्कुल सुर्वी आप कह सकती है कि बीजेपी माइक्रो मेनेजमेंट करने जा रही है और बीजेपी और आज की जो बैठक यूपीय की हो रही है उसमें एक बेसिक अंतर ये है कि बीजेपी लगबग साड़े चार सो सीटों के आसपास खुद चुनाव लेगी जबकि यूपीय में भी तैय नहीं है उसमें बड़े बड़े दल है इसलिए उसमें बराबरी के स्टेक लेने की बात होगी लेकिन सबसे महत्रपूल बाती है कि बीजेपी के जो गठवंदन दल है उसमें तकरीबन 29 कंफर्म पार्टियां है संभावना इस बात की जताई ज बढ़ सकती है इनकी संख्या 31 तक जा सकती है लेकिन वह जितनी भी पार्टियां है उनके उनके वोट वैंक तो मजबूत हैं लेकिन उनके दावे छोटे हैं लेहाजा बीजेपी के लिए एक कंफर्ट पोजिशन रहती है और कल इस मैठक को असाम आठ बजे होना है उस जोन में बीजेपी यहां पर रहती है लेकिन वहीं विपक्षी दलो की बैटक में कुमार इस बात पर नजर बनाये रखे किस-किस को कमफुटेबल करने में यहां सब काम्याब रहते हैं आगे भी इस बारे में आपसे अपडेट लेंगे शुकरी आफिलहाल पूरी जानकार के लिए आपका